हेलो बच्चों, आज हम CLASS 10th की बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का लेसन 3 the MIDNIGHT visitor पढ़ेंगे और इसके ऑथर है Robert Arthur. तो सो वी स्टार्ट. इसके क्वेश्चन आंसर्स मैंने इसी channel Nautiyal's ma'am English Vinglish पे अपलोड कर दिया, आप वहाँ से देख सकते हैं और सारे डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग्स भी हैं उसमें, ठीक है। तो the MIDNIGHT visitor, midnight होता है आधी रात, जो ऐसा विजिटर, ऐसा जो विजिटर जो आपको आधी रात को आए। तो देखिए, Ausable a secret agent is expecting to get a very important report. Ausable एक सीक्रेट एजेंट है और वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट की आशा कर रहा है, एक कोई बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आने वाली है उसकी आशा में है। Another secret agent Max threatens him with a pistol demanding the report. और एक दूसरा सीक्रेट एजेंट और है, उसका नाम मैक्स है, वो उसको पिस्टल से, अपनी बंदूक से डराता है। थ्रेटन्स मानी डराना होता है, डिमांडिंग द रिपोर्ट, और उस रिपोर्ट की डिमांड करता है। डज ऑसबिल आउटविट हिम, क्या ऑसबिल अपनी बुद्धिमानी के बल पे उसको हरा पाता है? तो हम इस लेसन में देखेंगे। Read and find out how is Ausable different from other secret agents, कि ऑसबिल जो है दूसरे सीक्रेट एजेंट्स जो आप इमेजिन कर सकते हैं, जैसे कि जेम्स बॉन्ड होता है, तो आपको जेम्स बॉन्ड का जब आप बात सोचते हैं तो आपके कैसे एक आप, आप विजुलाइज करते हैं जेम्स बॉन्ड को, तो एक ऑसबिल एक नॉर्मल सीक्रेट एजेंट जैसे आप सोचते हैं उनसे कैसे डिफरेंट है। हु इज़ फाउलर, फाउलर कौन है, and what is his first authentic thrill of the day, और उसका पहला जो एक्साइटमेंट है डे का वो क्या था। तो अब हम इस लेसन में पढ़ेंगे। तो देखिए, Ausable did not fit any description of a secret agent Fowler had ever read. तो ऑसबिल जो है, फाउलर एक राइटर है और उसने आज तक जितने भी सीक्रेट एजेंट्स का डिस्क्रिप्शन पढ़ा है उसमें ऑसबिल कहीं भी फिट नहीं होता। Following him down the musty corridor of the gloomy French hotel where Ausable had a room, Fowler felt let down. और वो ऑसबिल के संग एक फ्रेंच होटल के एक ग्लूमी से अंधेरे से मस्टी कॉरिडोर में, जहाँ पर सीलन की बदबू हो, अंधेरा हो, ऐसे बरामदे में ऑसबिल के पीछे पीछे चल रहा है। फाउलर फेल्ट लेट डाउन, और फाउलर बहुत ही फेल्ट लेट डाउन का मतलब बहुत ही डिसअपॉइंटेड है। क्यों? क्योंकि एक बड़ी सी गंदी सी जगह पे सीलनदार अंधेरे होटल के एक कॉरिडोर में वो जा रहा है और जैसा उसने सोचा था कि एक सीक्रेट एजेंट होगा वैसा बिल्कुल भी ऑसबिल नहीं है। तो इसलिए जो फाउलर है, जो कि एक राइटर है, बहुत ही डिसअपॉइंटेड है। It was a small room, एक छोटा सा कमरा है, on the sixth and top floor, वो टॉप फ्लोर है होटल का और छठा माला है। And scarcely a setting for a romantic adventure, और कोई आपको उसमें रोमांटिक थ्रिल मिलेगा, एक ऐसा कोई राइटर के लिए एक ऐसा थ्रिल मिले, कोई उत्तेजना, उत्तेजना, उत्तेज, उत्तेजना देने वाली कोई खबर मिले, ऐसा तो लगता नहीं है उस कमरे को, उस जगह को देख के। Ausable was For one thing fat, very fat. सबसे पहले तो ऑसबिल जो है, जो सीक्रेट एजेंट है, वो बहुत मोटा है, बहुत मोटा है। And there was his accent, और दूसरा उसके बोलने का अंदाज। Though he spoke French and German passably, हालांकि वो जर्मन और फ्रेंच बिल्कुल एवरेज बोलता है, पासिबली माने होता है ठीक ठाक काम चलाओ बोलता है, एवरेज बोलता है। He had never altogether lost the American accent he had brought to Paris from Boston twenty years ago. लेकिन जब वो बीस साल पहले बोस्टन, जो कि एक अमेरिका का देश है, अमेरिका का जग, शहर है, वहाँ से जब बीस साल पहले पेरिस आया था, पेरिस फ्रांस की कैपिटल है, तब वहाँ से आया था, तो अभी तक उसका वो अमेरिकन एक्सेंट बरकरार है उसकी आवाज़ में। हालांकि वो फ्रेंच और जर्मन नॉर्मली बोलता है, काम चलाऊ ढंग से बोलता है, लेकिन उसका एक्सेंट में अमेरिकन एक्सेंट भी है, उसका बोलने का अंदाज में अमेरिकन एक्सेंट भी दिखाई देता है। You are disappointed, Ausable said wheezily over his shoulder. और ऑसबिल ने कहा, और वीजिंग, वीजली होता है कि उसके सीने से एक घरघराहट की आवाज़ आती है, तो तुम बहुत निराश हो। You were told that I was a secret agent, a spy dealing in espionage and danger. तुमसे ये बताया गया था कि मैं एक सीक्रेट एजेंट हूँ, एक जासूस हूँ और जासूसी में से डील करता हूँ और ख़तरों से डील करता हूँ। You wish to meet me because you are a writer. और देखिए यहाँ पर हमको पता चलता है कि फाउलर एक राइटर है और तुम मुझे मिलना चाहते थे क्योंकि एक तुम राइटर हो, यंग एंड रोमांटिक, बहुत यंग और रोमांटिक राइटर हो तुम। You envisioned mysterious figures in the night, the crack of pistol, drugs in the wine. और तुमने इनविजन मतलब होता है तुमने इमेजिन किया होगा कि आ, तुमको जो है एक सीक्रेट एजेंट से मिलने पर कुछ मिस्टीरियस फिगर होगी उसकी, है ना, कुछ रहस्यमयी आकृति होगी, बॉडी होगी और रात को पिस्टल्स की आवाज़ें आ रही होंगी, ड्रग्स चल रही होंगी, वाइन चल रही होगी, शराब चल रही होगी, इस टाइप का तुमने महसूस किया होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिला, तो इसलिए तुम डिसअपॉइंटेड हो। Instead you have spent a dull evening in a French music hall with a sloppy fat man who, instead of having messages slipped into his hand by dark-eyed beauties, gets only a prosaic telephone call making an appointment in this room. देखिए, इसके बजाय तुमको सारी शाम एक एक अपनी जो एक फ्रेंच म्यूजिक हॉल में स्पेंड करनी पड़ी, और किसके संग, with a sloppy fat man. Sloppy होता है जिसने ठीक से, जो वेल ड्रेस्ड ना हो, जिसने केयरलेसली कपड़े पहने हुए हो, तो एक मोटे से जिसने केयरलेस केयरलेसली जो ड्रेस्ड है, ऐसे आदमी के संग फ्रेंच शाम तुम्हें स्पेंड करनी पड़ी। Instead of having messages slipped into his hand by dark eyed beauties, तुमने एक सोचा होगा कि सुंदर सुंदर लड़कियां काली आंखों वाली मैसेज जो है पास कर कर रही होंगी वहाँ पर हॉल में। Gets only a prosaic telephone call. Prosaic होता है बहुत ही ऑर्डिनरी, लेकिन तुमको वहाँ क्या मिला, सिर्फ एक एक ऑर्डिनरी सी फ़ोन कॉल तुमने देखा कि वहाँ पर हमको मिली। Making an appointment in his room, और जो कि हमको अपने रूम में अपॉइंटमेंट के लिए कह रही थी। You have been bored, तुम बहुत बोर हो रहे होगे।
The fat man chuckled to himself as he unlocked the door of his room and stood aside to let his frustrated guest enter. और जो फोट मोटा सा आदमी था यानी कि ऑसबिल, चकल्ड होता है कि मुंह बंद करके मुस्कुराना जिसमें दांत ना दिखें, है ना, तो वो मुंह बंद करके मुस्कुरा रहा था और अपने कमरे का दरवाज़ा अनलॉक कर रहा था, खोल रहा था। And stood aside to let his frustrated guest enter, और एक किनारे खड़ा हो गया ताकि जो उसका फ्रस्ट्रेटेड गेस्ट है यानी कि फाउलर जो कि बहुत डिसअपॉइंट हो रहा है वो अंदर जा सके, यानी कि वो एक किनारे पे खड़ा हो गया ताकि जो है दरवाज़ा खोल के ताकि उसका गेस्ट फाउलर जो राइटर है वो अंदर जा सके। You are disillusioned Ausable told him, और ऑसबिल ने फाउलर से कहा कि तुम भ्रम में हो, but take cheer my young friend, लेकिन मेरे दोस्त तुम आ, आ, खुश हो। Presently you will see a paper, a quite important paper for, see the next page, which several men and women have risked their lives. और अब देखो फिर से देखिए लाइन कि अभी तुमको एक पेपर मिलेगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट पेपर जिसके लिए बहुत सारे आदमियों और औरतों ने अपनी लाइफ को रिस्क पे डाला है। कम टू मी, मेरे साथ आओ। Some day soon that paper may well affect the course of history, in that thought in drama is there not. और कुछ दिनों बाद ये पेपर से कुछ ऐसा होने वाला है कि वो हिस्ट्री का पार्ट बन जाएगा, एक इतिहास बन जाएगा। और in that thought is drama और is there not. और वो कहता है कि तुम्हें अब ड्रामा लग रहा होगा कि ऐसा नहीं लग रहा है, तो हम आपको फ़ोटो दिखाते हैं। ये देखिए, ये मोटा सा आदमी जो है ये ऑसबिल है, उसके संग जो लंबा सा पीछे खड़ा है जो लाइट जलाने जला रहा है ऑसबिल, वो फाउलर है, और ये मैक्स है जो पिस्टल लिए हुए है। ठीक है। As he spoke Ausable closed the door behind him, और वो जब बोल रहा था तो ऑसबिल ने उसके पीछे का दरवाज़ा बंद किया। Then he switched on the light, और फिर उसने लाइट जलाई। देखिए फोटो में वो लाइट जला रहा है ऑसबिल और फाउलर उसके पीछे खड़ा हुआ है। And as the light came on, और जैसे ही light I, Fowler had his first authentic thrill of the day. तो फाउलर को पूरे दिन का पहला थ्रिल मिला जिससे उसको दिल एक्साइटमेंट मिला। For half way across the room, आधा कमरे पास करने के बाद, पार करने के बाद, a small automatic pistol in his hand stood a man. एक छोटी सी ऑटोमेटिक बंदूक लेके एक आदमी खड़ा था। देख रहे हैं फोटो में, आधे कमरे के बाद एक आदमी बंदूक लिए खड़ा हुआ है। Ausable blinked a few times, Ausable ने कुछ बार अपनी आंखें झपकी। मैक्स, ही वीज्ड, और वो सांस की घरघराहट वाली आवाज़ के संग बोला, Max you gave me quite, you gave me quite a start, तुमने तो मुझे हैरान कर दिया। क्वाइट ए स्टार्ट मतलब यहाँ पर तुमने तो मुझे भौचक्का कर दिया। I thought you were in Berlin, मैंने सोचा था कि तुम बर्लिन में हो। बच्चों बर्लिन जो है जर्मनी की कैपिटल है। What are you doing here in my room, तुम यहाँ पर मेरे कमरे में क्या कर रहे हो। अब देखिए, अब रीड एंड फाइंड आउट, अब हम इसमें पढ़ने वाले हैं how has Max got in, Max उसके कमरे में कैसे आया, जबकि हम लोगों ने पढ़ा था कि वो दरवाज़ा खोल रहा था, अपना लॉक खोल रहा था, तो बंद कमरे में वो कैसे आया। How does Ausable say he got in, और ऑसबिल क्या कहता है कि वो कैसे आया। Max was slender.
A little less than tall, Max जो था बहुत स्लेंडर था, यानी कि बहुत थिन था, दुबला पतला था। A little less than tall, और उसकी एक जो एक लंबा आदमी होता है उससे थोड़ी कम हाइट थी, यानी कि एवरेज हाइट का था। With features that suggested slightly the crafty pointed countenance of a fox, और उसकी जो शक्ल थी वो बहुत थोड़ी क्राफ्टी थी, यानी कि बहुत ट्रिकी था, थोड़ा डिसऑनेस्ट था, है ना। Pointed countenance of a fox का मतलब है वो उसकी शक्ल में हमेशा गुस्सा रहता था, और काउंटेनेंस होता है उसका फेशियल एक्सप्रेशन जो थे, चेहरे के जो एक्सप्रेशन थे वो एक लोमड़ी की तरह चालाक थे। तो यानी कि वो एक दुबला पतला एवरेज हाइट का और चालाक दिखने वाला, नाक पे गुस्सा बैठे रहने वाला, और उसकी फेशियल एक्सप्रेशन एक लोमड़ी की तरह थे, ऐसा उसका डिस्क्रिप्शन दिया है। There was about him aside from the gun nothing specially menacing. Menacing का मतलब होता है बच्चों कि डेंजरस है ना, जो थ्रेटनिंग को जो डरा सके। तो उसके पास अगर आप गन हल हटा दे तो ऐसा कुछ भी नहीं था कि जो बहुत थ्रेटनिंग हो, जिससे कोई आदमी डर जाए। The report he murmured, murmured होता है बुदबुदाना, और उसने कहा मैक्स ने, report, the report that is being brought to you tonight concerning some new missiles, वो रिपोर्ट जो तुम्हारे पास आज रात को आने वाली थी, जिस जिसमें कुछ नई मिसाइल्स के बारे में है। मिसाइल होती है बच्चों कि जो एक कंट्री से जब दूसरी कंट्री की लड़ाई होती है तो वो मिसाइल हवा के थ्रू बेच के भेजी जाती है और रिमोट से कंट्रोल होती है वो, और दूसरी कंट्री में जहाँ पर वो गिरती है तो वहाँ पर बहुत विनाश हो जाता है, बहुत सब जगह आग लग जाती है, बहुत नुकसान होता है। I thought I would take it from you, और मैंने सोचा कि मैं तुमसे ले लूँगा। It would be safer in my hands than in yours. और मैक्स कहते हैं कि रिपोर्ट जो है वो मेरे हाथों में ज़्यादा सुरक्षित रहेगी बजाय तुम्हारे हाथों के। आगे देखिए, Ausable moved to an arm chair and sat down heavily. Ausable जो है वो एक आर्म चेयर पे बहुत ही हैवली बैठ जाता है, यानी कि बहुत ही गुस्सा होके और स्ट्रेस्ड होके वो एक आर्म चेयर जो आराम कुर्सी होती है उस पर बैठ जाता है। I am going to raise the devil with the management this time and you can bet on it. और तुम मुझे शर्त लगा सकते हो इस बार तो मैं होटल मैनेजमेंट से मैं हंगामा करने वाला हूँ। I am going to raise the devil का मतलब है इस बार तो मैं होटल मैनेजमेंट के संग हंगामा करूँगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, ऐसा क्यों कहा उसने। He said grimly, और उसने बहुत सीरियसली कहा, grimly means seriously, this is the second time in a month that somebody has got into my room through that nuisance of a balcony. और इस महीने दूसरी बार ऐसा हुआ है कि मेरे कमरे में कोई बालकनी से अंदर आ गया है, क्योंकि दरवाज़ा तो लॉक था, हम लोग ने पढ़ा था अभी। Fowler's eye went to the single window of the room. जब उसने ऐसा कहा, फाउलर जो राइटर था उसकी आंखें कमरे की इकलौती खिड़की पे गई। It was an ordinary window, एक साधारण सी खिड़की थी, against which now the night was pressing blackly, और उसके खिड़की के पीछे अंधेरी रात दिखाई दे रही थी, यानी कि खिड़की जो है उसके बाहर दिख रहा था कि बाहर अंधेरा हो गया है। Balcony, Max said with a rising inflection. Inflection होता है वॉइस मॉड्यूलेशन कि, और उसने कहा बालकनी।
कि नो अ पास की, पास की होता है मास्टर की, जिसे सब तरह के दरवाजे खुल जाते हैं। I did not know about the balcony, मुझे तो बालकनी के बारे में नहीं मालूम था, मैक्स ने कहा। It might have saved me some trouble had I known, अगर मुझे पता होता कि यहाँ इस कमरे में कोई बालकनी है तो मेरी थोड़ी परेशानी कम हो जाती, मैं बालकनी के थ्रू आ जाता, उसके मतलब थी। It's, it's not my balcony, Ausable said with extremely irritation. उसने कहा भाई ये मेरी बालकनी नहीं है, हैं? और बहुत इरिटेट होके, बड़ा गुस्सा होके कहा, it belongs to the next apartment, वो तो दूसरे अपार्टमेंट की बालकनी है। He glance explanatorily at Fowler, और वो उसने नज़र डाली कि जैसे कि वो फाउलर को, राइटर को एक्सप्लेनेशन दे रहा हो। You see, he said, तुम देख रहे हो, this room use to be a part of a large unit and the next room, और ये कमरा जो था एक बड़ी सी यूनिट का, एक बड़े से कमरे का पहले हिस्सा हुआ करता था। द नेक्स्ट रूम जो कि अब बराबर में है, यानी कि एक बड़ा सा कमरा था, अब उसके अलग अलग पार्ट कर दिए गए हैं। थ्रू द डोर देयर, और जो वो वहाँ तुम दरवाज़ा देख रहे हो, use to be the living room, ये लिविंग रूम होता था पहले। इट हैड द बालकनी, और उसमें एक बालकनी थी, which extends under my window now, जो अब मेरी खिड़की के नीचे तक आती है, यानी कि एक पहले से बड़ा कमरा होता था और उस दरवाजे के पास हिस्सा जो है, पार का हिस्सा, वो पहले लिविंग रूम होता था और उसकी बालकनी इतनी बड़ी है कि वो मेरी खिड़की के नीचे तक आती है, और यानी कि उसके थ्रू लोग चढ़ चढ़ के उसके कमरे में आ जाते थे। तो इस बात से वो गुस्सा था और कह रहा था कि मैं मैनेजमेंट से कहूँगा। You can get it on on to it from the empty room two doors down and somebody did last month, the management promise to block it off but they haven't. और उसने कहा कि पिछले महीने भी कोई इसके इस बालकनी के थ्रू उस कमरे से होता हुआ इस बालकनी के थ्रू मेरे कमरे में आ गया था और मैनेजमेंट ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो उसको ब्लॉक कर देंगे, इस रास्ते को बंद कर देंगे, बट दे हैवंट, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। तब वो होटल मैनेजमेंट से नाराज़ हो रहा था। Max glance at Fowler, Max ने फाउलर को देखा, who was standing stiffly not from Ausable, जो ऑसबिल के पास ही बहुत स्टिफ होके बड़ा जैसे कि वो जम गया हो, वहाँ खड़ा हुआ था ऑसबिल के पास। And wave the gun with a commanding gesture, please sit down, और उसने गन से अपने इशारा करते हुए कहा कि तुम बैठो, बैठ जाओ। ही सेड, और उसने ऐसा बोला, he have a wait for half an hour I think, और मुझे we have a wait for half an hour I think, और मुझे लगता है कि अभी आधे घंटे का समय है। देख रहे हैं फोटो में, मैं फिर से दिखा रही हूँ कि देखिए कि वो जो है गन लेके फाउलर से कह रहा है कि तुम बैठो, है ना, क्योंकि अभी आधे घंटे का समय है तो तुम बैठो। Thirty one minutes Ausable said moodily, और मूडीली का मतलब है यहाँ पर एंग्रीली, कि ऑसबिल ने कहा नहीं थर्टी मिनट्स नहीं, अभी थर्टी वन मिनट्स बाकी हैं। The appointment was for twelve thirty, appointment जो है जिसमें वो रिपोर्ट आने की उम्मीद थी वो साढ़े बारह बजे का है। I wish I knew how you learn about the report Max, और वो कहता कि काश मुझे ऐसा पता होता कि तुम्हें रिपोर्ट के बारे में कैसे पता चला Max. The little spy Smiled evilly और जो जो मैक्स था उसने जो है बड़ा शैतानी ढंग से मुस्कुराहट दी। And we wish we knew how your people got the report और हमको, काश हमको पता होता कि तुम्हारे लोगों को रिपोर्ट कैसे मिली। But no harm has been done लेकिन कोई नुकसान नहीं। I will get it back tonight हम तो वापस ले लेंगे आज रात। What is that ये क्या है? Who is at the door door पे कौन है? Fowler jumped at the sudden knocking at the door Ausable just smiled और फाउलर जो है अचानक से दरवाजे पे कोई नॉक कर रहा था, खटखटा रहा था और ये सुन के फाउलर जो है कूद के किनारे हो गया। एंड ऑसबिल जस्ट स्माइल और ऑसबिल जो कि एक, एक, एक जासूस है उसके लिए रोज़ाना की बात थी वो बस मुस्कुराया। That will be the police he said और उसने कहा वो तो पुलिस होगी। I thought that such an important paper as the one we are waiting for should have a little extra protection कि मैंने सोचा था कि इतना इंपॉर्टेंट पेपर आ रहा है और जिसका हम इंतज़ार कर रहे हैं और उसको कुछ थोड़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, सेफ्टी के संग आना चाहिए। I told them to check on me to make sure everything was all right और मैंने उनसे कह दिया था, यानी कि पुलिस वालों से कह दिया था कि मुझे बीच बीच में चेक करते रहें to make sure everything was all right कि ये भरोसा के लिए कि सब कुछ ठीक ठाक है। Max bit his lip nervously और मैक्स ने बहुत नर्वस होकर अपना थोड़ा सा होंठ काटा। The knocking was repeated और जो दरवाजे पे कोई बार बार खटखटा रहा था। What will you do Max अब तुम क्या करोगे? ऑसबिल आस्क्ड ऑसबिल ने पूछा। If I do not answer the door अगर मैं दरवाजे पे जो खटखटा रहा है मैंने उसको उत्तर नहीं दिया, they will enter anyway वो लोग अंदर आ जाएंगे किसी तरह से भी। The door is unlocked and they will not hesitate to shoot और दरवाज़ा जो है अनलॉक है और वो बिल्कुल भी हिचकिचाएंगे नहीं शूट करने में, तुमको गोली मारने में। Max face was black with anger as he backed swiftly towards the window और मैक्स का चेहरा जो था गुस्से से काला हो गया और वो तेज़ी से स्विफ्टली तेज़ी से खिड़की की तरफ भागा क्योंकि उसको ये बताया गया था कि खिड़की के पास बालकनी है, बाहर बालकनी है। He swung a leg over the sill और सिल होता है खिड़की की चौखट और उसने एक पैर अपना जो है खिड़की की चौखट से निकाला। आप फोटो में देखिए, फोटो में बना हुआ मैं फिर से दिखाती हूँ आप लोगों को ताकि एकदम कॉन्सेप्ट बच्चों का क्लियर होना चाहिए। ओ आगे है, ठीक है, ये देखिए खिड़की से वो अपना एक पैर निकाले बैठा हुआ है, ठीक है। Max's face was black with anger as he backed swiftly towards the window. He swung a leg over the sill, sent them away. और वो कहता है एक पैर लटका के खिड़की से कि उनको वापस भेजो, यानी कि पुलिस जो आई है उनको वापस भेजो। He warned, उसने चेतावनी दी। I will wait on the balcony, मैं बालकनी में वेट कर रहा हूँ तुम्हारा। Send them away और I will shoot and take my chances. Otherwise उनको वापस भेजो या तो मैं शूट कर दूंगा और रिस्क ले लूँगा, है ना, तुमको शूट करने का रिस्क ले लूँगा। The knocking at the door became louder and a voice was raised, Mister Ausable, Mister Ausable. और दरवाजे पे एक जो है खटखटाहट की आवाज़ बढ़ती जा रही थी, बात तेज़ होती जा रही थी और कोई बाहर से कह रहा था मिस्टर ऑसबल, मिस्टर ऑसबल। ये देखिए ऑसबल गोलू पोलू सा बैठा हुआ है, फाउलर खड़ा हुआ है और मैक्स खिड़की से बाहर जा रहा है। आगे देखिए, keeping the body twisted so that his gun Still covered the fat man और उसकी बॉडी उसकी मुड़ी हुई थी, देख रहे हैं? बॉडी तिरछी है और उसने अपनी गन जो है उस फैट मैन यानी ऑसबिल की तरफ लगा रखी थी और उसके गेस्ट की तरफ यानी कि फाउलर की तरफ। The man at the window grasped the frame with his free hand और जो एक हाथ से तो उसने बंदूक पकड़ी हुई थी और तो दूसरा हाथ दूसरा हाथ जो खाली था उसने अपने आप को सपोर्ट करने के लिए खिड़की को, खिड़की की चौखट मजबूती से पकड़ रखी थी। Then he swung his other leg up and over the window sill और उसने दूसरा पैर भी खिड़की की चौखट से ऊपर लटका दिया। द डोर नॉब टर्न और दरवाज़ा के जो नॉब था वो मुड़ा। Swiftly Max pushed with his left hand to free himself from the sill and drop to the balcony और तेज़ी से उसने अपना दूसरा हाथ छोड़ा जिसने उसने खिड़की को पकड़ा रखा था और बालकनी से कूद गया। And then as he dropped और जैसे ही वो गिरा ही स्क्रीम्ड वन श्रिली और बहुत तेज़ी से चीखा। स्क्रीम्ड होता है चीखने की आवाज़ आई, चीख की आवाज़ आई। The door open and a waiter stood there with a tray, a bottle and two glasses. दरवाज़ा खुला और वेटर जो था वो बाहर खड़ा हुआ था, उसके हाथ में एक ट्रे थी, एक बॉटल थी और दो ग्लास थे। There is the here is the drink you order for when you return. और जब आप वापस लौटे थे जो आपने ऑर्डर किया था ये ड्रिंक आ गई है आपकी। ही सेड, वेटर ने कहा, and set the tray on the table और टेबल पे वो ट्रे रख दी। डेफ्टली अनकॉक द बॉटल और तेज़ी से चतुराई के संग उसने बॉटल की जो कॉर्क होती है, जो लकड़ी का गुट्टा सा लगा होता है बोतल को बंद करने के लिए, वो हटाया एंड लेफ्ट द रूम और रूम से चला गया। White face Fowler started after him but he stammered the police. और जो फाउलर था उसका घबराहट के मारे सफ़ेद फेस पड़ गया था, है ना, पूरा रंग फेस का उड़ गया था। और उसने कहा हकलाते हुए, स्टैमर्ड माने होता है हकलाते हुए, उसने कहा police, there was no police, यहाँ तो कोई पुलिस नहीं है। ऑसबिल साइड, और ऑसबिल ने आह भर के कहा ओनली हेनरी, यानी कि उस वेटर का नाम हेनरी था, हुम आई वॉज एक्सपेक्टिंग, जिसको कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि वो लौटते समय ऑर्डर दे के आया था कि एक बोतल दो ग्लास लेके आओ, तो जिसको कि वो आशा कर रहा था तो वही आया था। But won't that man on the balcony, Fowler began. फिर फाउलर जो राइटर था उसने कहा कि वो जो दूसरा मैक्स है वो बालकनी में वेट कर रहा होगा। नो सेड ऑसबिल, उसने कहा नहीं, ही वोंट रिटर्न, वो वापस नहीं लौटेगा। You see my young friend, there is no balcony, देखो वहाँ पर कोई बालकनी नहीं है। यानी कि हम ऑसबिल ने बहुत उसको चतुराई के संग उसको ये भरोसा दिलाया कि उस खिड़की के बाहर बालकनी है, जबकि हम लोग पढ़ चुके थे कि पहले ही पढ़ा था कि होटल जो था टॉप फ्लोर पे था, छठे माले पे, यानी और कोई बालकनी नहीं थी, यानी और इसीलिए चीखने की आवाज़ आई थी क्योंकि मैक्स उसकी बातों में आ गया था और छठी मंजिल से वो गिर गया था नीचे, और तभी उसके चीखने की आवाज़ आई थी। और वो इसीलिए ऑसबिल ने कहा ही वोंट रिटर्न, कि वो नहीं लौटेगा क्योंकि अब वो मर गया है। तो this is about the story. Work hard, practice it, all the best children.